Hello friends, welcome to Modest Maths. Friends, आज मैं आप लोगों को मैथ्स में रेल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बताऊंगा जो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। और ये सभी क्वेश्चन का मैं आज आपको सबसे आसान तरीका बताऊंगा और ये इस चैप्टर का जो है लेवल वन होगा इस सीरीज का। तो देखिए, इसमें कुछ बेसिक जो है जानकारी है फ्रेंड्स, उसे जान लीजिए क्या होता है। एक होता है सबसे पहला नियम, इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो स्पीड को किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए हमको जो भी यहाँ पे किलोमीटर डाटा दिया रहेगा किलोमीटर का, उसको गुना कर देना है पाँच बटे अठारह से। यही अगर स्पीड को मीटर प्रति सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करना है तो बस जस्ट उल्टा क्या करना है, इसको अठारह बटा पाँच से। देखिए, इसका एक आसान नियम भी आपको याद रखने के लिए। अब जैसे ये पाँच बटा अठारह बड़ा है या अठारह बटा पाँच, किलोमीटर बड़ा है या मीटर प्रति सेकंड, तो किलोमीटर से मीटर प्रति सेकंड लाना है मतलब कि बड़ा से छोटा लाना है, तो छोटा में लाने के लिए छोटा वाला से गुना और बड़ा में लाने के लिए बड़ा वाला से गुना करना है। ऐसे भी आप याद रख सकते हैं फ्रेंड्स। ये दो चीज़ को कम से कम बेसिक है, इसे याद रख सकते हैं आप, रखना होगा। और एक बात याद रखना है कि एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर यहाँ पे होता है। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं हम लोग फ्रेंड्स। एक 150 मीटर लंबी रेल चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अपने समान लंबाई वाली सुरंग को कितने समय में पार कर जाएगी? तो देखिए क्या निकालना हम लोग को, समय। समय बराबर सबसे पहले देखना है कि फॉर्मूला क्या होता है। तो समय बराबर होता है फ्रेंड्स दूरी बटा चाल। तो दूरी देखना हम लोग को कितना पार करना है। याद रखना है कि ट्रेन के साथ किसी भी चीज़ का दूरी हो वो हमेशा प्लस होगा। ट्रेन के साथ किसी भी चीज़ का दूरी हो, लंबाई हो, वो हमेशा प्लस होता है। तो दूरी कितना हो जाएगा, देखिए दूरी जो है डिस्टेंस 150 ट्रेन का है और इसी समान लंबाई का बोला है क्या है, सुरंग है। तो डिस्टेंस हम लोगों के पास हो जाएगा 300। और क्योंकि ये मीटर में है तो हम लोग को स्पीड को भी क्या चेंज कर लेना होगा, मीटर प्रति सेकंड में। तो बैठा देंगे, देखिए ऐसा, ये 300 और बटे में क्या हो जाएगा चौवन गुना पाँच बटा अठारह। अठारह से ये कट जाएगा तीन बार में, तीन से ये कट जाएगा सौ बार में, पाँच से ये कट जाएगा बीस बार में, मतलब बीस सेकेंड। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आप सबको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स।
एक सौ इकहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो सौ उनतीस मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार करेगी? देखिए उसी टाइप का प्रश्न है, समय निकालना हम लोगों को। तो टाइम बराबर डिस्टेंस बाई स्पीड। फिर से यहाँ पे डिस्टेंस क्या हो जाएगा हम लोगों के लिए, तो डिस्टेंस जो है एक सौ इकहत्तर ट्रेन का है और दो सौ उनतीस जो है वो पुल का है, और बटे में स्पीड कितना हो जाएगा, पैंतालीस गुना पाँच बटा अठारह, ऐसा हो जाएगा। तो देखिए जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा फ्रेंड्स चार सौ अठारह ऊपर चला जाएगा, बटे में क्या बचेगा पैंतालीस गुना पाँच। नौ से काटते हैं इसको पाँच बार में, नौ से काटते हैं दो बार में, पाँच से काटते हैं इसको आठ और जीरो, पाँच से काटते हैं इसको सोलह, सोलह को दो से इंटू कर देंगे तो बत्तीस, मतलब कि बत्तीस सेकेंड ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ ये भी क्वेश्चन आप लोग को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं तो इसे लाइक करें, अपने अधिक से अधिक ग्रुपों में शेयर करें और फटाफट आप इस चैनल में अगर नए हैं, पहली बार है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड्स। सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी दस मीटर प्रति सेकंड की चाल से जाते हुए रेलवे लाइन के पास खड़े एक व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी? देखिए आप किसी व्यक्ति को पार करना, खंभा को पार करना मतलब कि अपने आप को पार करना होता है यहाँ पे, क्योंकि व्यक्ति का खंभा का कोई लंबाई तो नहीं होता है, वो तो सीधा खड़ा रहता है। और यहाँ पे देखिए हम लोग के लिए एक काम और आसान कर दिया कि स्पीड को हम लोग को चेंज नहीं करना है, वो पहले से ही मीटर प्रति सेकंड में है। तो बस क्या कर देना है, टाइम बराबर डिस्टेंस बाय स्पीड। डिस्टेंस है हम लोगों के लिए सौ और स्पीड है दस, एक जीरो से एक जीरो काट देते हैं, बस हो गया दस सेकंड आंसर। ये तो और भी आसान क्वेश्चन था फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी। साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ रही 250 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक सिग्नल के खंभे को कितने समय में पार कर जाएगी? देखिए यही खंभा को पार करना मतलब किसको पार करना, अपने आप को पार करना। टाइम निकालना है यहाँ भी, तो डिस्टेंस बाय स्पीड, डिस्टेंस है 250 और स्पीड है 60 गुना, इसको चेंज कर देंगे पाँच बटा अठारह, तो अठारह ऊपर चला जाएगा। कैसा हो जाएगा ये 250 इंटू अठारह और बटे में हो जाएगा साठ गुना पाँच, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, छः से काट दीजिए तीन, पाँच से काट दीजिए पाँच, मतलब कि पंद्रह। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया, क्वेश्चन आपको हेल्पफुल लगा तो इसे ज़रूर लाइक करें और फटाफट अपना सभी स्टडी ग्रुप में जितना भी आपका ग्रुप है सभी में शेयर करें ज़रूर। और इस चैनल में आप पहली बार हैं, इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें फ्रेंड्स। चलिए ये क्वेश्चन है अब आप लोगों के लिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर फ्रेंड्स आप लोगों को हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत।